आपके Laptop में space कितना है या Hard Disk की capacity कितनी है, तो अगर इसको चेक करना है तो कैसे चेक करेंगे। जैसे भी आपके Laptop पे जैसे माई कंप्यूटर है वहाँ पे आपको जाना है और आप उसको डबल क्लिक कर दीजिएगा। डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पार्टीशन दिखेगा। जैसे कि इस Hard Disk में तीन पार्टीशन किया हुआ है, ठीक है। तो अब सी, डी और ई, ये जो ड्राइव है ये है आपके Hard Disk की capacity, मतलब आपका Laptop का space. और अगर ऐसे आपको चेक करना है तो आप उसको राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाइएगा और प्रॉपर्टी में वहाँ पे आपको space दिखेगा और इवन कि उसके अंदर आपको फ्री space कितना बचा हुआ है आपके डेटा यूज करने के बाद में, वो भी यहाँ पे इस तरह से दिखेगा। देखिए यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ये देखिए जो आपको space दिख रहा है, ये space यूज किया हुआ और खाली space दोनों यहाँ पे दिख रहा है दिख रहा है। तो ये इस space को आप कैलकुलेट कर लीजिए, डी के space को आप देख लीजिए यहाँ पे कितना है और बाद में ई के के ई के space को चेक कर लीजिएगा। अब तीनों मिला के आप चेक करेंगे तो आपके Laptop की, आपके डेस्कटॉप का भी आप इस तरीके से चेक कर सकते हो कि आपके Laptop की capacity कितनी है। देखिए यहाँ पे फ्री space भी कितना है, यूज किया हुआ space भी कितना है। इस तरीके से आप अपने Laptop का space जो है वो आप एक एक करके यहाँ पे इस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हो कि यूज कितना हुआ है। इसमें जैसे फिफ्टी फिफ्टी नियर अबाउट बता रहा है। तो इस तरीके से आप अपने Laptop की capacity कितनी है, space कितना है, इस तरीके से आप यहाँ पे इसको जान सकते हो। देखिए ये तीनों ड्राइव जो है, ये तीनों ड्राइव एक ही Hard Disk है और इस Hard Disk में इसमें पार्टीशन किया हुआ है। किसी किसी Laptop में पार्टीशन किया हुआ नहीं रहता है। जब अगर पार्टीशन नहीं किया हुआ रहेगा तो इंडिविजुअली एक ड्राइव ही दिखेगा और उस ड्राइव को आप राइट क्लिक करके देखेंगे तो वहाँ पे आपको वन टी बी का या फाइव हंड्रेड जी बी का इस तरीके से दिख जाएगा। अगर कुछ क्वेश्चन या क्यूरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों।